हेलो गाइस, मेरा नाम है HIMANSHU और आप देख रहे हैं WRESTLEALERT. सो जैसा कि आप सब जानते ही अब SummerSlam को शुरू होने में बस कुछ ही घंटे बचे हैं, जहां पर हमें काफी कुछ शॉकिंग एंड एक्साइटिंग चीजें देखने को मिलने वाली है, क्योंकि ये रेसलमेनिया के बाद WWE का सबसे बड़ा पेपर व्यू है। और गाइस आज की इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूं कि आखिरकार SummerSlam 2019 के मैचेस में फाइनल बैटिंग ऑड्स और मेरे अकॉर्डिंग कौन कौन विनर रह सकता है। तो गाइस बात करें सबसे पहले मैच की, तो सबसे पहला मैच है the Fiend Bray Wyatt versus Finn Balor के बीच। अब यहाँ पर लोग डीमन को देखना चाहते थे, बट अभी तक ये चीज कंफर्म नहीं हुई, लेकिन क्या पता WWE हमें SummerSlam में सरप्राइज दे दे। और बात करें इस मैच के बैटिंग ऑड्स की, तो ब्रे वाइट इस मैच में बैटिंग ऑड्स में आगे है फिन बैलर से, और मैं भी यहाँ से अपना विनर चुनता हूं the fiend Bray Wyatt को, क्योंकि मुझे लगता है कि ये ब्रे वाइट के रिटर्न के बाद का पहला मैच है, इसलिए उन्हें यहाँ पर WWE नहीं हराना चाहिए। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप के लिए AJ Styles versus Ricochet के बीच। और यहाँ पर इस मैच में बैटिंग ऑड्स में AJ Styles आगे है रिकोशे से, और मैं भी यहाँ से अपना विनर चुनता हूँ AJ Styles को, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ पर ओसी की इंटरफेरेंस होने वाली है, जिसका फायदा AJ Styles उठाकर अपनी चैंपियनशिप को रिटेन कर लेंगे। इसके अलावा बात करें अपने नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए बेली वर्सेस एम्बर मून के बीच। और इस मैच में बेली आगे है एम्बर मून से बैटिंग ऑड्स में, लेकिन मैं यहाँ पर अपना विनर चुनता हूँ एम्बर मून को कि वो बन जाएगी न्यू स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियन, क्योंकि मुझे लगता है कि बेली उतना कुछ खास नहीं कर पा रही है चैंपियन बनकर, और WWE के पास SummerSlam ही एक सही मौका है टाइटल चेंज करवाने का। इसके अलावा बात करें अपने नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि Kevin Owens versus Shane McMahon के बीच। और यहाँ पर अगर केविन ओवेंस हार जाते हैं तो उन्हें WWE quit करनी पड़ेगी। बट बात करें बैटिंग ऑड्स की, तो गाइस यहाँ पर बैटिंग ऑड्स में केविन ओवेंस आगे है शेन मैकमैहन से, और मैं भी यहाँ से अपना विनर प्रेडिक्ट करता हूँ केविन ओवेंस को। इसके बाद नेक्स्ट मैच है Charlotte Flair versus Trish Stratus के बीच। और यहाँ पर बैटिंग ऑड्स में शार्लेट फ्लेयर फेवर में, और मैं भी यहाँ से अपना विनर चुनता हूँ शार्लेट को, क्योंकि मुझे लगता है कि WWE इस मैच में शार्लेट को जिताकर और भी बड़ा सुपरस्टार उन्हें बनाना चाहती है, क्योंकि WWE के काम आगे ट्रिश स्ट्रेटस नहीं बल्कि शार्लेट फ्लेयर आने वाली है। इसके बाद हमें नेक्स्ट मैच जो देखने को मिलने वाला है वो है क्रूजरवेट चैंपियनशिप के लिए Drew Gulak versus Oney Lorcan के बीच। इस मैच में ड्रू गुलाक बैटिंग ऑड्स में फेवर में, और मैं भी यहाँ से अपना विनर ड्रू गुलाक को ही चुनता हूँ। इसके बाद हमें नेक्स्ट मैच देखने को मिलने वाला है, जो कि है Goldberg Vs Dolph Ziggler के बीच। अब सभी यहाँ पर ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये मैच काफी ज्यादा छोटा होने वाला, बट मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि गोल्डबर्ग ने ये मैच सिर्फ पैसों के लिए लड़ने के लिए हाँ नहीं किया, वो सारी हेट को मिटाना चाहते हैं जो कि उन्हें मिल रही है अपने लास्ट मैच से, जो कि हुआ था अंडरटेकर के साथ। इसलिए अगर ऐसा होने वाला है तो ये मैच हमें थोड़ा लंबा चलते हुए दिखेगा। बट बात करें इस मैच के बैटिंग ऑड्स की, तो गाइस इस मैच में बैटिंग ऑड्स में गोल्डबर्ग आगे है डॉल्फ जिगलर से, और मैं भी यहाँ से अपना विनर चुनता हूँ गोल्डबर्ग को, क्योंकि मुझे लगता है कि गोल्डबर्ग पहले भी हार चुके हैं सुपर शोडाउन में और वो लगातार नहीं हारने वाले SummerSlam में भी। इसके अलावा बात करें अपने नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि है रॉ वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए the man Becky Lynch versus Natalya के बीच। अब यहाँ पर रोंडा राउजी की रिटर्न देखने को मिल सकती है, क्योंकि ऐसी स्पेकुलेशन लगाई जा रही है। बट बात करें इस मैच के बैटिंग ऑड्स की, तो गाइस यहाँ पर बैटिंग ऑड्स में बैकी लिंच आगे है नटालिया से और मैं भी यहाँ से अपना विनर चुनता हूँ बैकी लिंच को कि वो रिटेन कर लेगी अपनी रॉ वुमेन्स चैंपियनशिप। इसके बाद हमें नेक्स्ट मैच देखने को मिलेगा WWE championship के लिए Kofi Kingston versus the Viper Randy Orton के बीच। और बात करें इस मैच के बैटिंग ऑड्स की तो गाइस यहाँ पर बैटिंग ऑड्स में कोफी किंगस्टन आगे है रैंडी ऑर्टन से, बट मैं यहाँ पर अपना विनर चुनता हूँ रैंडी ऑर्टन को कि वो इस मैच को जीतकर बन जाएंगे WWE champion, क्योंकि मुझे लगता है कि कोफी किंगस्टन काफी लंबे टाइम से चैंपियन बने हुए और Summerslam एक सही जगह है WWE के पास टाइटल चेंज करवाने का। इसके अलावा अपने लास्ट मैच के बारे में बात करने से पहले मैं आप सबको Roman Reigns के Summerslam स्टेटस के बारे में बताना चाहता हूँ। जैसा कि आप सबको पता ही है Roman Reigns को ऑफिशियली एडवर्टाइज किया जा रहा है Summerslam के लिए, बट अभी तक उनका कोई भी मैच कंफर्म नहीं हुआ है Summerslam के लिए, इसलिए हो सकता है कि हमें उनका कोई सेगमेंट देखने को मिल जाए Summerslam में या फिर किसी के साथ ब्रॉल जैसे कि रोवन। बट अगर एंड तक Roman Reigns की मैच कंफर्म हो जाती है तो मैं आप सबको अपनी नेक्स्ट वीडियो या फिर अपने कम्युनिटी टैब में बता ही दूंगा, क्योंकि अभी भी कुछ घंटे बचे हैं Summerslam को शुरू होने में। इसके अलावा बात करें अपने नेक्स्ट एंड लास्ट मैच के बारे में जो कि यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए the Beast Incarnate Brock Lesnar versus the Architect Seth Rollins। तो इस मैच में हमें जरूर कुछ ना कुछ शॉकिंग चीजें देखने को मिल सकती है, क्योंकि आप सबको पता ही है कि सेथ रॉलिंस अभी इस हालत में भी नहीं है कि वो BrockLesnar के सामने ठीक से खड़े भी हो पाए, तो वो मैच किस तरह से रेसल कर पाएंगे। बट इस मैच में हमें सेथ रॉलिंस के फेवर में कुछ होते हुए दिख सकता है, जैसे कि बैकी लिंच या फिर Roman Reigns की इंटरफेरेंस। लेकिन आप सबको बता दूं कि इस मैच में हमें एक और काफी बड़ी शॉकिंग चीज होते हुए दिख सकती है, और वो ये है कि पॉल हेमन इस मैच में धोखा दे दे BrockLesnar को और वो मदद करे सेथ रॉलिंस की यूनिवर्सल चैंपियनशिप जीतने में। अब आप सबको पता ही है जब BrockLesnar अटैक कर रहे थे रॉ पर सेथ रॉलिंस के ऊपर, तब पॉल हेमन उन्हें रोकने की कोशिश कर रहे थे, और जैसा कि अब पॉल हेमन बन चुके हैं रॉ के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, तो उनका काम और भी ज्यादा बढ़ चुका है, इसलिए हो सकता है कि वो ये सब चीज से पीछे हटना चाहते हैं। इसलिए अब देखना होगा कि आखिरकार इस मैच में हमें कुछ शॉकिंग चीजें देखने को मिलती है या फिर नहीं। और बात करें इस मैच के बैटिंग ऑड्स की, तो गाइस यहाँ पर बैटिंग ऑड्स में BrockLesnar आगे है सेथ रॉलिंस से, और मैं भी यहाँ पर अपना विनर चुनता हूँ BrockLesnar, क्योंकि अगर अभी सिंपली देखें तो BrockLesnar इस मैच को इजिली जीतने वाले सेथ रॉलिंस की कंडीशन के कारण। बट जैसा कि मैंने आप सबको कहा कि इस मैच में हमें शॉकिंग थिंग देखने को मिल सकती है, इसलिए अब आप सब मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको क्या लगता है कि आखिरकार इस मैच में किसकी जीत होने वाली है, सेथ रॉलिंस या फिर BrockLesnar. इसके अलावा अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ उसके बगल वाले बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में।